नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Investmentfundaz में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अलाइड डिजिटल कंपनी की। तो आज हम इस कंपनी का फुल एनालिसिस करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे कंपनी क्या करती है और कंपनी की क्या सर्विसेज है। सेकंड, कंपनी के फाइनेंशियल्स कैसे है। थर्ड, कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है। फोर्थ, जिस स्टॉक पे प्राइस मिल रहा है तो क्या वो ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। फिफ्थ, कंपनी ने कुछ रिसेंटली अनाउंसमेंट की है तो वो भी देख लेंगे कि कंपनी ने क्या अनाउंसमेंट की है। और लास्ट में दोस्तों हम लोग डिस्कस करेंगे क्या हमें इस स्टॉक प्राइस में निवेश करना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों आप शुरुआत से लेकर अंत तक इस वीडियो पर बने रहना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करना। दोस्तों कंपनी 1984 में एस्टेब्लिश हुई थी और बेसिकली कंपनी जो है वो IT related services provide करती है और ये जो सर्विसेज है वो अक्रॉस 70 कंट्रीज में कंपनी प्रोवाइड करती है। और ये जो सर्विसेज है वो basically digital work space related services है, फिर डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है, डिजिटल एप्लीकेशन है और डिजिटल सिक्योरिटी है। तो ये सब सर्विसेज कंपनी प्रोवाइड करती है और किन इंडस्ट्रीज को प्रोवाइड करती है, जैसे कि गवर्नमेंट है, हेल्थ केयर है, रिटेल है, ऑटोमोटिव है और बैंकिंग एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। तो ये सभी सेक्टर्स को कंपनी जो है अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है। दोस्तों इनका जो अगर मैं रेवेन्यू की बात करूं तो 28% ऑफ रेवेन्यू इनका जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट बेस्ड सॉल्यूशन से आता है। वहीं जो इनका क्लाउड कंप्यूटिंग है, जो एंटरप्राइज कंप्यूटिंग बेस्ड सॉल्यूशन है, वो वहां से इनका 67% ऑफ रेवेन्यू आता है। और लोकेशन वाइज ब्रेकअप की बात करूं दोस्तों तो डोमेस्टिक जो इंडिया से इनका जो रेवेन्यू है वो 61% of revenue contributor from India है और बाकी बाहर के देशों से इनका अराउंड 39% ऑफ रेवेन्यू आता है। दोस्तों कंपनी का अगर फाइनेंशियल्स की बात करें तो मार्च 2010 में कंपनी का जो टोटल सेल्स था वो 673 करोड़ था और मार्च 2021 में कंपनी का जो सेल्स है वो 358 करोड़ से। तो दोस्तों यहाँ पे हमें ऑलमोस्ट डिक्रीज देखने को मिला है, जो सेल है वो ऑलमोस्ट आधा है। तो वो सेल जो है वो अगर आप 2016 तक देखोगे या 2017 तक देखोगे तो कंपनी का सेल्स हमें डिक्रीज देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज ये है कि इस 2017 के बाद कंपनी ने यहाँ पे ग्रोथ दिखाया है। तो लास्ट 5 इयर्स में अगर आप देखोगे दोस्तों तो कंपनी का अच्छा खासा ग्रोथ हुआ है और इसीलिए दोस्तों क्या ना कि ये लास्ट 5 इयर्स में जो है as compare to last 10 years अगर आप कंपेयर करोगे तो वहाँ पे 10 इयर्स का कंपेयर करोगे तो ग्रोथ आपको कम दिखेगा, लेकिन लास्ट 5 इयर्स का कंपेयर करोगे तो आपको अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिलेगा। वहीं अगर मैं कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करूं दोस्तों तो यहाँ पे कंपनी ने बीच में लॉस भी किया हुआ है। 2013 के अंदर -5 करोड़ का लॉस किया है। इवन -2017 के अंदर भी इनका कोई प्रॉफिट और लॉस नहीं हुआ है। कंपनी का जो है जीरो नेट प्रॉफिट है। तो दोस्तों यहाँ पे 2018 के बाद अगर आप देखोगे तो कंपनी का लगातार यहाँ पे नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। तो 2018 में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था वो 10 करोड़ था, वो इंक्रीज होकर 19 करोड़ हो गया। अभी ट्रेलिंग 12 मंथ दोस्तों ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि मार्च 2022 तक कंपनी का जो है नेट प्रॉफिट है वो 48 करोड़ तक इंक्रीज हो जाएगा। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करूं दोस्तों अराउंड 18 से 20% के आसपास कंपनी का बीच में ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन रहा था। हालांकि मार्च 2021 में कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो 12% के आसपास है। तो दोस्तों अगर मैं सेल्स की बात करूं या ओवरऑल मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की बात करूं तो लास्ट 5 इयर्स में कंपनी का अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। वहीं अगर मैं लास्ट 10 इयर्स की बात करूं तो ये ग्रोथ डिक्रीज है, क्योंकि लास्ट पहले अगर 5 सालों की बात करें तो कंपनी का अच्छा खासा सेल्स था 2010 या 11 के आसपास। तो नो डाउट दोस्तों ये सेल्स जो है यहाँ पे कंपनी जो है अपना मेंटेन कर रही है और अभी ये ग्रोथ जो है कंपनी दिखा रही है। दोस्तों इवन क्वार्टरली फिगर्स की भी बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी कंपनी का ग्रोथ देखने को हमें मिल रहा है। तो अगर मैं सितंबर क्वार्टर की बात करूं लास्ट ईयर की, कंपनी का टोटल सेल्स था वो 88 करोड़ था, वो इंक्रीज होके 113 करोड़ हो गया। और नेट प्रॉफिट में भी आप देखोगे कि जबरदस्त ग्रोथ दिखाया कंपनी ने, 4 करोड़ से इंक्रीज होकर 33 करोड़ का हो गया। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी कंपनी का दोस्तों यहाँ पे जो है ग्रोथ अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। वहीं दोस्तों अगर मैं बैलेंस शीट की बात करूं तो यहाँ पे जो कंपनी की बोरोइंग्स है वो बेसिकली 53 करोड़ से एज अगेंस्ट इनके जो रिजर्व है वो है जो 474। तो यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो दोस्तों लेस देन 1 रहेगा, क्योंकि यहाँ पे बोरोइंग्स है वो एज कम्पेयर टू इनका जो शेयर कैपिटल है वो बिल्कुल कम है और इनके जो 673 करोड़ के टोटल नेट एसेट्स भी है। तो दोस्तों अगर नेट एसेट्स भी देखो तो यहाँ पे डिक्रीज देखने को मिल रहा है, क्योंकि इनका जो नेट प्रॉफिट हमने देखा था वो भी डिक्रीज हुआ था 2010 के बाद। लेकिन अभी लास्ट 2-3 अगर 3-4 साल की बात करें तो इसमें नेट जो एसेट्स है इनके टोटल एसेट्स है वो इंक्रीज देखने को हमें मिल रहा है। अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो दोस्तों एक पॉजिटिव चीज मुझे ये दिखाई दे रही है, यहाँ पे प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग जो है वो इंक्रीज की है। तो लास्ट 2018 में जो प्रमोटर्स का जो होल्डिंग था वो 49% था, वो इंक्रीज होकर ऑलमोस्ट अभी 50% को टच करने वाला है। तो यहाँ पे सितंबर 2021 में आपका 50% के आसपास इनका होल्डिंग है। वहीं पब्लिक का होल्डिंग भी अराउंड 50% के आसपास है। तो ये एक पॉजिटिव चीज है कि कंपनी जो है अपनी होल्डिंग इंक्रीज कर रही है, क्योंकि कंपनी ये एक्सपेक्ट कर रही है कि इनका आगे जाके बिजनेस भी ग्रो करेगा और उस हिसाब से जो स्टॉक का प्राइस है वो भी उसमें भी मूवमेंट देखने को हमें मिलेगा।
दोस्तों अभी कुछ इंपॉर्टेंट रेशियोज की बात कर लेते हैं, जैसे कि रिटर्न ऑन कैपिटल एडिक्वेसी बहुत कम है जो कि 5% है और रिटर्न ऑन इक्विटी भी इनका कम है जो कि अराउंड 4% के आसपास है। और वहीं दोस्तों अगर मैं बुक वैल्यू की बात करूं, अगर मैं वैल्यूएशन की बात करूं तो 92 रुपीज का इनका बुक वैल्यू है। अभी करंट मार्केट प्राइस जो है वो 118 है। तो प्राइस टू बुक वैल्यू ये अभी अराउंड 1.28 है, मतलब कि जो बुक वैल्यू है उससे थोड़ा ही ऊपर है। और अगर इंडस्ट्री पीई की बात करें तो इंडस्ट्री का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो 30 है और स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो 23.7 है। तो ये अभी भी as compare to book value या as compare to industry price to earning ratio की बात करें तो ये अभी भी अंडर वैल्यूड देखने को हमें मिल रहा है। और वहीं दोस्तों मैंने जो आपको डेट टू इक्विटी कहा था तो इनका 0.11% का डेट टू इक्विटी है, तो यानी बहुत लेस देन 1 है, तो कंपनी आराम से अपना जो भी कर्जा है वो मैनेज कर सकती है। वहीं जो इनकी शेयर होल्डिंग मैंने आपको बताया था तो ये प्लेज परसेंटेज जो है, मतलब कोई शेयर्स गिरवी है या नहीं, तो 0% है, तो कोई भी कंपनी के शेयर्स गिरवी नहीं है, तो ये एक अगेन पॉजिटिव चीज है कंपनी के लिए। दोस्तों अभी स्टॉक प्राइस की बात करें कि इस कंपनी ने कितना रिटर्न दिया है, तो मार्च या दिसंबर 2020 के आसपास इनका जो स्टॉक प्राइस था वो 30 रुपीज के आसपास ट्रेड कर रहा था, वो इंक्रीज होके 118 हो गया। तो लास्ट 1 ईयर में कंपनी ने जबरदस्त 322% के ग्रोथ दिखाई है। वहीं लास्ट 6 मंथ्स की बात करूं तो कंपनी की जो ग्रोथ है अराउंड 95% की है और लास्ट 5 इयर्स की बात करूं तो कंपनी का 178% का ग्रोथ देखने को हमें मिल रहा है। तो दोस्तों ये अभी लास्ट 1 ईयर में इसीलिए इतना ग्रोथ इंक्रीज हुआ है क्योंकि कंपनी ने वो जो ग्रोथ है वो कंपनी के नेट जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट या जो बैलेंस शीट है उसमें दिखाई दे रही है क्लियर कट। दोस्तों इसीलिए यहाँ पे जो है इतना जबरदस्त ग्रोथ दिखाया हुआ है। और दूसरा रीजन ये है कि कंपनी का जो अभी भी स्टॉक प्राइस है वो अंडर वैल्यूड है, यही रीजन है कि इतना अच्छा खासा ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है। दोस्तों कंपनी के रिसेंटली कुछ अनाउंसमेंट हुए तो वो भी देख लेते हैं। तो पहला अनाउंसमेंट ये है कि Allied Digital Services Limited is proud to inform that the company has won a 5-year contract value ₹165 crore। तो 165 करोड़ का इनको एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है, तो एक ये अगेन एक पॉजिटिव चीज हो जाती है कंपनी के लिए। वहीं दूसरा भी एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है कंपनी को जो कि 6 ईयर कॉन्ट्रैक्ट है, तो 88 मिलियन का इनको कॉन्ट्रैक्ट मिला है। तो 88 मिलियन अराउंड इनका जो हो जाएगा वो अराउंड हो जाएगा 650 करोड़। तो 650 करोड़ का दोस्तों कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिला। तो दोस्तों यहाँ से अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये तो जो तो कॉन्ट्रैक्ट मिले तो उनसे इनका सेल्स पे कितना अच्छा खासा फर्क पड़ेगा और उसके बाद जो इनका नेट प्रॉफिट है उस पर भी कितना ग्रोथ हमें देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये एक बहुत ही पॉजिटिव चीज है कंपनी के लिए कि इनको ये दो कॉन्ट्रैक्ट्स मिले हैं।
तो दोस्तों अभी डिस्कस कर लेते हैं कि क्या हमें इस स्टॉक प्राइस पे या जो इस कंपनी है इसमें निवेश करना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए। तो दोस्तों पॉजिटिव चीजें ये निकल के आ रही है कि एक तो प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज की है, सेकंडली इन्होंने जो अपना 5 इयर्स का जो हमने देखा था कि लास्ट 5 इयर्स में कंपनी का अच्छा खासा ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है। वहीं कंपनी ने अभी कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स भी विन किए अराउंड 165 करोड़, फिर 650 करोड़ के दो कॉन्ट्रैक्ट्स है वो भी कंपनी को मिले, तो आगे जाके इनका ग्रोथ 100% है, आगे जाके कंपनी ग्रो करने वाली है। तो दोस्तों अभी अगर मैं एक एग्रेसिव इन्वेस्टर हूँ, अगर मैं लॉन्ग टर्म के नजरिए से इस कंपनी में निवेश करना चाहता हूँ तो मैं जरूर इस कंपनी में निवेश करूंगा फॉर श्योर। तो दोस्तों ये मेरा ओपिनियन है, लेकिन अगर आप खुद निवेश करना चाहते हैं या खुद इस कंपनी में लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हो तो दोस्तों आप अपना भी रिसर्च जरूर करने लेना और उसके बाद ही आप अपना डिसीजन बनाना कि क्या आपको इस कंपनी में निवेश करना है या नहीं। तो आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।